जय हिंद दोस्तों, आज के एक और इस नए वीडियो में हम बात करने वाले हैं BIC Code के विषय में। बैंकिंग की दुनिया में ये जो BIC Code है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसीलिए इसको हम समझेंगे कि आखिर ये बैंकिंग के अंदर BIC Code क्या होता है, इस BIC Code का यूज़ क्या है और आप कैसे अपने बैंक के लिए इस BIC Code को पता कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और समझते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम ये समझते हैं कि आखिर ये BIC Code है क्या, इसका मतलब क्या है। तो BIC का पूरा नाम है बैंक आइडेंटिफायर कोड या फिर बैंक आइडेंटिफिकेशन कोड के नाम से भी हम इसको जानते हैं। जैसा कि इसके नाम से जाहिर होता है, ये एक ऐसा कोड है बैंकिंग की दुनिया में जो किसी भी बैंक की पहचान बताता है। जैसे हमको अगर कुछ कुरियर करना होता है तो हम क्या करते हैं, पहले जिस पोस्ट ऑफिस पर भेजना है उसका पिन हम पता करते हैं कि उसका पिन कोड क्या है। तो उसी तरीके से जब इंटरनेशनल मार्केट में, अंतर्राष्ट्रीय दुनिया में कोई भी पैसा इधर से उधर करना है, मान लीजिए एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच कोई पैसा भेजना है एक देश से दूसरे देश में, तो पहले पता किया जाएगा कि जिस बैंक में वो भेजना है उसका कोड क्या है, और वो जो कोड है उसी को हम कहते हैं BIC Code, यानी कि बैंक आइडेंटिफायर कोड, जो उस बैंक की पहचान बताता है जिस बैंक को वो पैसा भेजना है। अब दोस्तों यहाँ पर जब भी कोई इंटरनेशनल पेमेंट होता है, जब भी कोई इंटरनेशनल लेवल पर बैंक एक दूसरे बैंक से कम्युनिकेट करते हैं, उनको कोई मैसेज करना होता है, कोई उनको अपने लेटर्स या कोई डॉक्यूमेंट्स सेंड करने होते हैं, तो वो इसी BIC Code को इस्तेमाल में लेते हैं ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि जो पेमेंट होना है या जो भी कम्युनिकेशन होना है वो प्रॉपरली एक सही तरीके से हो सके, एक सही इंसान के एक सही अकाउंट पर वो पैसे को भेजा जा सके। इसीलिए यहाँ पर इस BIC Code को इस्तेमाल में लिया जाता है। दोस्तों ये जो BIC Code होता है ये आमतौर पर या तो आठ अंकों का होता है या ग्यारह अंकों का। जो बैंक अपने ब्रांच कोड को यूज नहीं करते हैं वो यहाँ पर आठ अंकों का BIC Code रखते हैं, और जो अपने ब्रांच कोड को भी इसमें रखते हैं वो ग्यारह अंकों का होता है। इसमें जो पहले यहाँ पर चार अंक होते हैं वो बैंक का नाम क्या है उसको दर्शाते हैं। जैसे एसबीआई हमारा बैंक है, पंजाब नेशनल हमारा बैंक है, तो पहले जो चार कैरेक्टर होगा वो बैंक के नाम को दर्शाएंगे। इसके बाद के जो दो कैरेक्टर उसमें होंगे वो कंट्री को दर्शाएंगे कि वो किस कंट्री का बैंक है। इसके बाद के यहाँ पर जो दो डिजिट होंगे वो यहाँ पर उस बैंक का जो मेन ऑफिस है, जो हेड ऑफिस है, उसको वहां पर वो दर्शाएंगे कि उसका लोकेशन कहां पर है। और लास्ट के तीन डिजिट होंगे वो यहाँ पर उस ब्रांच को दर्शाते हैं जिस ब्रांच में वो ट्रांजैक्शन होना है उसकी लोकेशन क्या है। तो इस तरीके से ये ग्यारह डिजिट का एक बैंक आइडेंटिफायर कोड होता है जो कि इंटरनेशनल पेमेंट्स के दौरान इस्तेमाल में लिया जाता है ताकि सही तरीके से सही अकाउंट पर पेमेंट को ट्रांसफर किया जा सके।
अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि हमको कैसे पता चलेगा कि हमारा बैंक का BIC code क्या है। तो दोस्तों इसको पाने के कई सारे तरीके हैं, जिनमें सबसे पहला तरीका है सिंपल से आप अपने ब्रांच पर जाइए और वहां जाकर आप उनसे एक बैंक कर्मचारी को या किसी को भी बैंक में पूछेंगे तो कोई भी आसानी से आपको बता देगा कि ये आपके बैंक का BIC code है। BIC code को पता करने का दूसरा तरीका है, अगर आप नेट बैंकिंग का इस्तेमाल करते हैं तो बैंक की वेबसाइट पर या बैंक का जो एप्लीकेशन है वहां पर भी आपके ब्रांच के लिए BIC code दिखाई दे जाता है। इसके अलावा भी आप कस्टमर केयर से या फिर अपना जो बैंक स्टेटमेंट आपका होता है उसमें आपको अपना BIC code कहीं ना कहीं देखने को मिलता है। और ऐसी जानकारी भरे वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।